हेलो दोस्तों, हेल्थ एंड गार्डन में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हमारी एक्सरसाइज का पहला दिन है और पहले दिन हमने छत पर जाकर के सफाई करी। फिर हमने कलाई की स्ट्रेचिंग करी, जो कि आप देख सकते हैं। हर एक्सरसाइज को हमने 20 बार दोहराया दोस्तों। कलाई की स्ट्रेचिंग क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज की गई। इसके बाद हमने कोहनी और कंधे की एक्सरसाइज करी। आप यहाँ पर देख सकते हैं, किसी भी एक्सरसाइज को 20 से 30 बार ज़रूर करें। इस प्रकार से हमने कोहनी और कंधे की एक्सरसाइज की ताकि हमारी कोहनी और कंधे अच्छे से खुल जाएं। इसके बाद हमने गर्दन की एक्सरसाइज करी, यह भी हमने क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज की। आप यदि मॉर्निंग में इस प्रकार से करते हैं तो पूरे दिन बहुत ही अच्छा महसूस करेंगे। इसके बाद हमने 20 सूर्य नमस्कार लगाए दोस्तों। आप भी यदि अपने घर पर लगाना चाहते हैं तो कम से कम 20 सूर्य नमस्कार अवश्य लगाएं। इससे आपके शरीर के हर एक एटम्स में एक्टिवेशन होगा और आपको ताजगी और स्फूर्ति महसूस होगी। इसके बाद शिवा आ गया था और हमने शिवा को भी हमारे साथ एक्सरसाइज में शामिल कर दिया। सबसे पहले हमने करी कपालभाति। कपालभाति कम से कम 40 टाइम्स करें और धीरे धीरे करें। इसके बाद अनुलोम विलोम की बारी थी और यह भी हमने कम से कम 40 टाइम किया। आप अपने घर पर आराम से 10 टाइम सांस लेते समय और 10 टाइम सांस छोड़ते समय गिनते हुए आराम से सांस ले और आराम से ही सांस छोड़े। इसके बाद भ्रामरी को हमने कुछ समय दिया। भ्रामरी जो है हमारे मस्तिष्क की सारी नसों को खोलता है। नौली क्रिया कर हमने पेट को चक्कर घाने घुमाया। आप यहाँ पर देख सकते हैं, इसके लिए काफ़ी प्रैक्टिस लगती है और आप करीब छः महीने के अंतर्गत यह आसानी से सीख सकते हैं। हमने शीर्षासन किया। दोस्तों, शीर्षासन की प्रैक्टिस मुझे करीब करीब पाँच मिनट तक है। आप अपने घर पर किसी व्यक्ति के साथ में ही इस प्रैक्टिस को अपनाएं और या फिर ना करें। इस प्रकार से स्ट्रेचिंग कर सकते हैं शीर्षासन में, पैर को फोल्ड कर सकते हैं और इस प्रकार से आप पीछे रीढ़ की हड्डी को भी स्ट्रेच कर सकते हैं। इसके बाद हमने पावर डिप्स लगानी थी, तो आप यहाँ देख सकते हैं इस प्रकार से हम पावर डिप्स लगाते हैं और यह कम से कम 40 बार ज़रूर लगाएं। इसकी मुझे 100 की प्रैक्टिस है दोस्तों, टू या थ्री टाइम्स में मेरी 100 कंप्लीट हो जाती है। उसके बाद बारी थी हनुमान दंड की, यह भी हमने 40 टाइम किया है, 40 टाइम। आप भी अपने घर पर कर सकते हैं। इसके बहुत सारे वीडियो अभी सोशल मीडिया पर मिलते हैं और ये बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। हमने शिवा को शीर्षासन की प्रैक्टिस कराई, क्योंकि जैसा आप करोगे वैसा बच्चे ज़रूर सीखेंगे, इसलिए आप भी अपने घर पर करें। अंत में ध्यान की बारी थी, हमने ध्यान लगाया और अपने शरीर को केंद्रित किया। जितना आप केंद्रित करेंगे उतना ही आपको एक्सरसाइज करने में मज़ा आएगा। धन्यवाद दोस्तों।